Welcome back friends, BioNish channel में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, हम BBYCT-131 में एल्गी जो है सेकंड ब्लॉक एल्गी, उसमें हम सिक्स यूनिट इसका organisation, reproduction and classification discuss कर रहे हैं। लास्ट जो वीडियो था उसमें हमने ORGANISATION डिस्कस कर लिया था और इस वीडियो में हम REPRODUCTION और CLASSIFICATION जो है वो डिस्कस करेंगे। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें। Reproductin_in_algae, तो REPRODUCTION जो है एल्गी का, algae shows diversity in their mode of reproduction. Diversity show करता है एल्गी जो है मोड ऑफ REPRODUCTION में। जो REPRODUCTION है वो मेनली थ्री टाइप की होती है इसमें जो एल्गी में होती है, that is Vegitative reproduction, Asexual reproduction and Sexual reproduction. इनको हम डिस्कस करेंगे। अब Vegitative reproduction क्या है? Vegitative reproduction में कौन-कौन से मेथड्स है जिसके जो एल्गी में हेल्प करते हैं जो REPRODUCTION में। तो इसमें फर्स्ट हम करेंगे फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंटेशन क्या है? ब्रेक्स इनटू फ्रेगमेंट क्या है जो फ्रेगमेंटेशन क्या है, ये भी एक बहुत कॉमन मेथड है एल्गी में जो उसका REPRODUCTION का। तो जो फिलामेंटस थैलस है that break breaks into fragments, वो फ्रेगमेंट्स में टूट जाता है और हर जो फ्रेगमेंट है वो फिर क्या करता है उसके बाद वो नया जो थैल-, थैलस है वो बनाने में हेल्प करता है। तो जो fragmentation can takes place due to the mechanical pressure, जो मैकेनिकल प्रेशर अंदर से जो एग्जिस्ट होता है प्लांट के अंदर, जो थैलस है उसके अंदर, तो उसकी वजह से क्या है ये जो फ्रेगमेंटेशन का प्रोसेस जो होता है। इसके एग्जाम्पल्स है Ulothrix, Spirogyra, Oedogonium, Zygnema and Oscillatoria. उसके बाद सेकंड मेथड जो है उसके वो आता है फिजन का, वेजिटेटिव जो REPRODUCTION में। फिजन क्या है, ये जो मेनली ये जो होता है डेस्मेट्स, डायटॉम्स या फिर जो यूनिसेलुलर एल्गी है उसमें होता है। इसमें क्या है, जो सेल डिवीजन है वो माइटोटिकली होती है। सेल जो है वो टू में डिवाइड करता है और जो है सेल, और ये क्या होता है सेपरेटेड बाय सेप्टम, जो सेप उसमें क्या है सेप्टम फॉर्मेशन होती है जिसके थ्रू ये जो सेल है वो डिवाइड होता है। नेक्स्ट जो मेथड है वो है ट्यूबर्स। ट्यूबर्स क्या होते हैं, these are spherical और ग्लोबुलर बॉडीज।
ये क्या करती है, ये जो है that are formed on the lower nodes, ये, अ, जो लोअर नोड्स होती है वहाँ पे, अ, जो एंड राइजॉइड्स इन, जैसे कि अगर हम, अ, बात करें क्या है कि ये जो, अ, ट्यूबर्स है ये, उम, या तो लोअर नोड्स में होते हैं या फिर राइजॉ-, राइजॉइड्स में जो है वो फॉर्म होते हैं। Tubers are form due to the, ये जो स्टोरेज ऑफ, अ, फूड होता है, ट्यूबर्स जो है वो जो, अ, फूड स्टोर होता है प्लांट में, उसकी वजह से ट्यूबर्स जो है ये बनते हैं। ये जो ट्यूबर्स है ये बाद में क्या होते हैं, नए प्लांट में डेवलप हो जाते हैं। जब ये प्लांट से डिटैच कर जाते हैं, प्लांट से क्या है जब अलग हो जाते हैं तो एक नया प्लांट बनाते हैं। नेक्स्ट है adventitious branches. Adventitious branches like protonema develop on rhizoids of Chara. अगर हम कारा की बात करें तो क्या है उस पे जो है एडवेंशियस ब्रांचेस जो है वो डेवलप होती हैं। देन क्या है, अ, formed on thalli of Dictyota and Fucus. Mainly ये होती है डिक्टियोटा और फ्यूकस में ये जो है डेवलप होती है। और ये जो, अ, आफ्टर डिटैच, डिटैचमेंट ये क्या होती है, ये आफ्टर डिटैचमेंट ये भी एक नया प्लांट जो है वो फॉर्म करती है। Then next is hormogonia, breaks into small fragments of varying length called hormogonia. ये भी जो प्लांट है इसमें क्या होता है, जैसे आप अगर हम ब्लू ग्रीन एल्गी की बात करें लाइक नॉस्टॉक, तो उसमें क्या है जो मेन फिलामेंट होती है that breaks into small fragments, जिसकी जो है लेंथ वो वेरी करती है। जो मेन फिलामेंट है वो मतलब स्मॉल फ्रेगमेंट्स में वो भी टूट जाती है और उनकी लेंथ जो है वो वेरी करती है, जिसको हम हॉर्मोगोनिया बोलते हैं। The hormogonia may be formed at the place of heterocysts in the filament. Heterocyst की फॉर्म, अ, जो प्लेस है उसकी जगह पे जो है हॉर्मोगोनिया ये फॉर्म होते हैं। तो ब्लू ग्रीन एल्गी और, अ, अ, ब्लू ग्रीन एल्गी में ये देखे जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट अब हमारे पास है बडिंग। बडिंग क्या है? Budding takes place due to proliferation of vesicles. जो वेसिकल में प्रोलिफ्रेशन होती है उसकी वजह से जो ब-, बडिंग जो है वो मतलब बड लाइक जो स्ट्रक्चर्स है वो थैलस में बन जाती है। ये जो हर बड है वो क्या है, जब वो डिटैच करेगी प्लांट के साथ से तो वो क्या करेगी, एक नए थैलस में वो है कन्वर्ट हो जाएगी, मतलब नए जो है प्लांट में कन्वर्ट हो जाएगी। अब हम बात करते हैं Asexual_reproduction की। Asexual_reproduction that takes place with the help of some spores and structures. Asexual reproduction जिसमें सेक्स ऑर्गन जो है वो नहीं इन्वॉल्व होते। ये क्या होते हैं, या तो ये स्पोर्स की हेल्प से होते हैं या फिर कुछ स्पेशल स्ट्रक्चर्स जो इसमें होती है उस, उसकी वजह से ये जो Reproduction होती है उनकी हेल्प से। No fertilization and fusion of nuclei. अब इसमें क्या है, ना तो फ्यूजन होगी न्यूक्लियाई की और ना ही इसमें फर्टिलाइजेशन होगी किसी भी तरह की। Reproduction by protoplasm of cell, तो Reproduction क्या है, प्रोटोप्लाज्म के थ्रू होगी। अब जू स्पोर्स जो है ये क्या है, फ्लैजेलेटेड असेक्सुअल स्ट्रक्चर्स है। असेक्सुअल स्ट्रक्चर्स है जिस, जिसके पास क्या होते हैं, फ्लैजेला, जिनकी बॉडी पे फ्लैजेला प्रेजेंट होते हैं। Formed in reproductive body the zoosporangium. ये क्या है, रिप्रोडक्टिव बॉडी जो है, मतलब जहाँ पे जू स्पोर्स बनते हैं उसको हम जूस्पोरेंजियम बोलते हैं। बाइफ्लैजेलेट, जो बाइफ्लैजेलेट जूस्पोर्स होते हैं, जैसे क्लेमाइडोमोनास में बाइफ्लैजेलेट जूस्पोर्स पाए जाते हैं। जो यूलोथ्रिक्स है या क्लेडोफोरा है उसमें मल्टीफ्लैजेलेट जो है, मतलब ए, दो से ज़्यादा जो बहुत सारे जो फ्लैजेलेटा है वो पाए जाते हैं। Moving in water before germination, germination से पहले ये जो जूस्पोर होता है ये वाटर के ऊपर फ्रीली मूव करता है। फॉर्म्ड अंडर फेवरेबल कंडीशंस, और जब फेवरेबल कंडीशंस आती है तो उस पर ये जो है डेवलप करता है। In Oedogonium flagella arrange in ring surrounding beak like projection. Oedogonium में क्या है, एक बीक लाइक जो है प्रोजेक्शन वो बनती है, जिसको हम स्टीफेनोकॉन्ट बोलते हैं। यह है क्लेमाइडोमोनास में जो बाईफ्लैजेलेटेड जूस्पोर है, बाई मतलब दो फ्लैजेला उस पर प्रेजेंट है। इस साइकिल में आप देख सकते हो कि जो बाईफ्लैजेलेटा है ये एसेक्सुअल Reproduction का प्रोसेस दिखाया गया है कि कैसे जो, जो जूस्पोर है, जैसे एक जो बाईफ्लैजेलेटेड जूस्पोर है वो कैसे डिवाइड करता है आगे पार्ट्स में, और उसके बाद क्या है वो कैसे जो फ्लैजेलेटेड जो जूस्पोर्स है वो फॉर्म होते हैं। In Vaucheria flagella distributed throughout body of zoospores. Vaucheria में क्या होता है कि जो फ्लैजेला है वो throughout the body distribute हुए होते हैं, पूरी बॉडी पे छोटे छोटे से फ्लैजेला प्रेजेंट होते हैं, जिसकी वजह, जिनको क्या बोलते हैं हम, क्वेन, choanozoospores. Size of zoospore may be large. Size जो है जूस्पोर का वो लार्ज भी हो सकता है और स्मॉल भी हो सकता है। अगर वो लार्ज है तो उसको हम मैक्रो जूस्पोर बोलेंगे, और अगर वो स्मॉल है तो उसको हम माइक्रो जूस्पोर बोलेंगे। After liberation from parent thallus flagellate zoospore swim for some time and settled by anterior end. क्या होता है, जब ये लिबरेट होते हैं पेरेंट सेल से जूस्पोर्स, तो क्या होते हैं, तो पहले तो ये वहाँ पे स्विम करते हैं, Zoospore swim for some time, ठीक है। तो वाटर में पहले ये स्विम करेंगे, उसके बाद क्या हो जा, होगा, फिर ये धीरे धीरे ये नीचे जो है सेटल हो जाएँगे। तो उसके बाद क्या है, ये डिवाइड करेंगे to form basal cell, basal cell बनाने के लिए डिवाइड कर जाएँगे। That further forms hold fast and appraisal forms filament by several division. Several divisions की वजह से ये जो है तो वहाँ पे उसको मतलब वहाँ पे जो है फिक्स करने के लिए तो प्रेजेंट होते हैं। There is palmella stage in Chlamydomonas. अब पालमेला स्टेज क्या है जो क्लेम क्लेमाइडोमोनास में प्रेजेंट है। पालमेला स्टेज क्या है कि कभी कभी क्या होता है, जैसे जू स्पोर्स बन गए लेकिन वहाँ पे जो है वाटर प्रेजेंट नहीं है, तो वो जू स्पोर मतलब व्हेन लैक, हाँ, जब वाटर प्रेजेंट नहीं है वहाँ पे तो क्या होगा, जो जू स्पोर्स है तो वो वहाँ पे क्या करेंगे, उनके लिए उनको स्विम करने के लिए वाटर नहीं होगा, तो वो वहाँ पे एक म्यूसिलेज की जो एक म्यूसिलेज का जो वहाँ पे शीथ जो है वो वहाँ पे डेवलप हो जाएगी, जिसमें क्या है ये जू स्पोर्स जो है उसमें जो एम्बेडेड हो जाएँगे। जू स्पोर्स जो है वो जो म्यूसिलेज का जो एक लेयर होगी उसमें ये एम्बेडेड हो जाएँगे, तो उसको हम पालमेला स्टेज करते हैं। ये कब होती है, जब वाटर वहाँ पे नहीं होता, तो वहाँ पे म्यूसिलेज प्रेजेंट होता है जिसमें वो एम्बेडेड हो जाते हैं जू स्पोर्स। ये है क्लेडोफोरा में जू स्पोर्स का जो है, जो कैसे फिलामेंट में जो है वो डिवाइड होता है एक जू स्पोर जो, इसमें क्या है ये ये टेट्राफ्लैजेलेट होता है, इसमें मतलब चार फ्लैजेला जो प्रेजेंट है, इसमें मियोसिस डिवीजन होती है। तो जूस्पोरेंजियम से जो जूस्पोरेंजियम है उसमें जूस्पोर्स प्रेजेंट होते हैं। यह है उडोगोनियम, जो लेफ्ट साइड सी जो स्ट्रक्चर है वो उडोगोनियम का जो जूस्पोर है वो दिखाया गया है, स्टीफेनोकॉन्ट जैसे हमने देखा है। और जो डी है स्ट्रक्चर वो वोचेरिया में जिस जिसके हमने देखा था कि जिसमें हमने ये डिस्कस किया कि जो मल्टी फ्लैजेलेट मतलब बहुत सारे फ्लैजेला जो है वो प्रेजेंट होंगे उस पर, छोटे छोटे जो बॉडी है प्लांट की उस पर बहुत सारे छोटे छोटे जो सॉरी जूस्पोर की जो बॉडी है उस पर छोटे छोटे से जो फ्लैजेला है वो प्रेजेंट होंगे। तो ये मल्टी फ्लैजेलेट होगा, मल्टी न्यूक्लिएट होगा, जिसको हम सिंजोस्पोर के बोलते हैं। ये है पालमेला स्टेज। जब डिवीजन होती है जब जू स्पोर जब फॉर्म होता है डिवीजन के बाद, आफ्टर डिवीजन अगर हम देखें ये जो डी जो डायग्राम है, जो डी डी जो पिक्चर है उस पर आप देख सकते हो कि ये म्यूसिलेज की एक शीथ है जिसमें जो जू स्पोर्स है वो फॉर्म होने के बाद उसमें एम्बेडेड हुए हैं। जब फेवरेबल कंडीशंस आती है तो फिर ये वहीं से बाहर हो जाते हैं और फिर दोबारा जो है वो ग्रो करते हैं। ये है पालमेला स्टेज। सेकेंड टाइप की जो है असेक्सुअल में वो होती है एकी एकिनीट्स की हेल्प से जो Reproduction होती है। These are form during unfavourable conditions. जब अनफेवरेबल कंडीशंस होती है तो एकिनीट्स फॉर्म होते हैं। Cell accumulated reserve food and become thick walled. Cell जो है वो रिजर्व फूड को एकमुलेट करेगा और उसकी वो जो है थिक वॉल्ड हो जाएगा, उस पर जो है थिक वॉल जो है वो डेवलप हो जाएगी। During favourable conditions cell germinates to form daughter filaments. अब जब क्या है अनफेवरेबल कंडीशंस है तो एकिनीट की फॉर्म में वो थिक, एक थिक सेल की फॉर्म में वो प्रेजेंट है, क्योंकि उसमें रिजर्व फूड भी प्रेजेंट है तो वो थिक वॉल्ड जो सेल की फॉर्म में वो पड़ा रहेगा। जब फेवरेबल कंडीशंस आएगी तब क्या होगा, वो सेल जर्मिनेट करेगा और डॉटर फिलामेंट्स में डिवाइड हो जाएगा। इसके एग्जाम्पल्स हैं नॉस्टॉक, एनाबिना और ग्लूटोरिकिया। ये है एकिनीट हिट्रोसिस्ट की फॉर्म में। ये देख सकते हो आप, ये जिलेटिनस मास दिखाया गया है, मतलब एक कॉलोनी के फॉर्म में दिखाया गया है ये जो एकिनीट्स है। तो उसके बाद क्या है फिर ये उस एक मतलब एक सिंगल स्ट्रक्चर जो है राइट साइड में दिखाया गया है उसका, कैसे जो है एकिनीट से जो प्लांट प्लांट जो है वो नया, वो कैसे जो प्लांट फिलामेंट है नया डेवलप होता है। नेक्स्ट इज एप्लेनोस्पोर्स। ये क्या होते हैं, नॉन फ्लैजेलेटेड होते हैं, इनमें फ्लैजेला प्रेजेंट नहीं होते। हैव एन आई स्पॉट, इनमें आई स्पॉट प्रेजेंट होती है और कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल प्रेजेंट होती है। Sometimes considered as abortive zoospores. उसके बाद है ऑटोस्पोर्स। नॉन मोटाइल स्पोर्स होते हैं, इनमें आई स्पॉट भी नहीं होती और जो है वैक्यूल भी नहीं प्रेजेंट होती। Resembles a vegetative cell in shape, इनकी शेप जो है वो वेजिटेटिव सेल की तरह जो है उसके साथ रिजेंबल करती है, मैच करती है। Found in members of Chlorococcales, जो इसके जो क्लोरोकोकेल के मेंबर्स है जैसे क्लोरोकोकम, तो उसमें जो है ये प्रेजेंट होते हैं ऑटोस्पोर्स।
Next is thick wall structures form during unfavourable conditions. ये भी थिक वॉल स्ट्रक्चर्स जो है वो अनफेवरेबल कंडीशंस में जो है ये डेवलप होती है। Protoplasm divides to make cyst. अब प्रोटोप्लाज्म जो है वो क्या करेगा, डिवाइड करेगा सिस्ट, वहाँ पे क्या है, सिस्ट की फॉर्मेशन हो जाएगी। सिस्ट जो है these are capable of forming new thallus. ये इसमें आता है जो क्लेमाइडोमोनास नेवाली, ये जो है इसमें थिक वॉल स्ट्रक्चर्स जो सिस्ट है, सिस्ट की फॉर्म में पड़ी होती हैं। नेक्स्ट जो है थर्ड जो Reproduction की टाइप है वो है Sexual reproduction by fission of gametes of different sexuality. क्या है, फ्यूजन होगी गैमीट्स की, जो डिफरेंट जैसे मेल और फीमेल गैमीट वो आपस में फ्यूज करेंगे। Gametes, gametes fertilize to make diploid zygote. अब क्या था, असेक्सुअल में फर्टिलाइजेशन नहीं होती और यहाँ पे क्या है, जो सेक्सुअल है उसमें फर्टिलाइजेशन होगी और गैमीट्स जो है वो फर्टिलाइज करेंगे टू मेक डिप्लॉयड जाइगोट बनाने के लिए। इसकी भी आगे टाइप्स है, उसमें है आइसोगेमी। आइसोगेमी क्या है, fusion, fusing gametes are morphologically similar. Iso मतलब सेम, तो जो गैमीट्स हो गए वो क्या हो गए, उनकी मॉर्फोलॉजी जो है वो सेम होगी, दिखने में एक जैसे होंगे। फिजियोलॉजिकली डिफरेंट, लेकिन फिजियोलॉजिकली वो डिफरेंट होंगे ड्यू टू डिफरेंट हार्मोन्स। क्यों, एक मेल है और एक फीमेल है तो फिजियोलॉजिकली तो उनमें हार्मोन्स जो है वो डिफरेंट होंगे, जिसकी वजह से फिजियोलॉजी उनकी डिफरेंट होगी, लेकिन उनकी मॉर्फोलॉजी जो है देखने में वो एक जैसे दिखेंगे, तो इसलिए इनको आइसोगेमस गैमीट्स बोलेंगे। गैमीट्स रिप्रेजेंटेड बाय, अब गैमीट्स को हम पॉजिटिव और नेगेटिव स्ट्रेन के थ्रू रिप्रेजेंट करेंगे। Show morphologically isogamy but physiologically anisogamy. इसके एग्जाम्पल्स है क्लेमाइडोमोनास, स्पाइरोगायरा और Zygnema. Next is anisogamy. Anisogamy में क्या है, morphology as well as physiologically different. Gametes की उसमें क्या था, जो आइसोगेमी है उसमें गैमीट्स की मॉर्फोलॉजी सेम होगी। अब एनाइसोगेमी में क्या है, इसकी मॉर्फोलॉजी भी डिफरेंट होगी और फिजियोलॉजिकली भी ये डिफरेंट होंगे gametes. Formed in different gametangia, जहाँ पे ये गैमीट्स फॉर्म होंगे वो भी डिफरेंट डिफरेंट गैमीटेंजिया में ये फॉर्म होंगे। माइक्रोगैमीट्स होंगे, जिसको जो मेल गैमीट्स है वो स्मॉलर इन साइज होंगे, जिसको हम माइक्रोगैमीट्स बोलेंगे। ये जो मेल गैमीट्स है ये एक्टिव होंगे और इनका नंबर भी बहुत ज़्यादा होगा। और जो माइक्रोगैमीट्स है, जो फीमेल गैमीट्स है वो क्या होंगे, वो लार्जर होंगे और जो है जिनको हम माइक्रोगैमीट्स बोलेंगे, ये लेस एक्टिव होंगे और नंबर भी इनका बहुत कम होगा। इसके एग्जाम्पल्स है क्लेमाइडोमोनास।
ये है आइसोगैमी। ये आप ए जो देख रहे हैं, ए जो स्ट्रक्चर है उसमें आइसोगैमी दिखाया गया है कि दोनों जो गैमीट्स है वो सेम स्ट्रक्चर के है, दोनों क्या है बाइफ्लेजलेटेड है और दोनों के फ्लेजेला जो है वो सेम साइज के हैं। और अगर हम बी की बात करें तो क्या है एनाइसोगैमी, ये क्या है मॉर्फोलॉजिकली भी ये डिफरेंट है। देखिए एक का साइज स्मॉल है और एक का लार्ज है, और फ्लेजेला भी देखो उन पे, एक पे छोटे हैं और दूसरे पे बड़े हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है ऊगैमी। ऊगैमी में भी आप डिफरेंस देख सकते हो। ऊगैमी में क्या है, advance type of sexual reproduction. Male gametes formed in antheridia, जो मेल गैमीट्स है वो एंथ्रीडिया में बनेंगे और जो फीमेल गैमीट है वो कहाँ पे बनेंगे, वो एक सिंगल जो है वहाँ पे मेल गैमीट होगा, सॉरी फीमेल गैमीट जो है वो सिंगल होगा और लार्ज होगा और वो ऊगोनियम में बनेगा, इसीलिए इसको ऊगैमी बोलते हैं। Male gamete reach oogonium to fertilize egg. अब मेल गैमीट क्या है, ऊगोनियम तक जाएगा एग को फर्टिलाइज करने के लिए। तो फर्टिलाइजेशन होगी, फर्टिलाइजेशन के बाद जो जाइगोट है वो डिप्लॉयड जाइगोट जो है वो फॉर्म होगा। ये क्लेमाइडोमोनास में जो है ऊगेमी जो है पाई जाती है। उसके बाद नेक्स्ट है hologamy. Unicellular thallus of opposite strains. अब यहाँ पे जो है सेल जो क्या है यूनिसेलुलर है थैलस और स्ट्रेन्स इसमें भी ऑपोजिट होगी, पॉजिटिव और नेगेटिव। तो जो स्ट्रेन्स है वो directly as a gamete act करेगी, गैमीट्स डायरेक्टली फ्यूज करेंगे टू फॉर्म डिप्लॉयड जाइगोट। ये होलोगैमी जो है क्लेमाइडोमोनास में देखी जाती है। नेक्स्ट है autogamy. Two gametes of same mother cell fuse to form diploid zygote. जो दो गैमीट्स हैं क्या करते हैं ये, मतलब एक सेम मदर सेल से आते हैं, उसमें क्या था कि पेरेंट्स एक मेल गैमीट है एक फीमेल गैमीट है, मतलब अलग अलग पार्ट से आ रहा है, और यहाँ पे क्या है दोनों गैमीट्स जो है वो सेम मदर सेल के ही होंगे, ये आपस में फ्यूज करेंगे और डिप्लॉयड जाइगोट जो है वो बनेगा। No genetic recombination, genetic recombination नहीं होगा इसमें, और मेनली ये जो है वो डायटोम्स में देखा जाता है। उसके बाद नेक्स्ट जो है इम्पॉर्टेंट पार्ट वो है classification. Algae is considered to be part of plant from very early times. तो सी वी लाइनियस जो है उन्होंने इन 1754 divided plants into 25 classes जो है प्लांट्स की डिवाइड की थी। Algae has two key features that distinguish it from higher vascular plants. Higher vascular plants से जो है एल्गी कैसे डिफ्रेंशिएट होती है, कौन से फीचर्स है जिनकी वजह से एल्गी जो है वो हायर वास्कुलर प्लांट्स जो है उनसे जो है डिफ्रेंशिएट होती है। इसमें फर्स्ट है सेक्स ऑर्गन्स, या फिर reproductive structures are unicellular, unicellular होंगे, और if multicellular then they are devoid of sterile covering. अगर वो मल्टी सेलुलर होंगे तो उन पे जो है वो, अ, डिवॉइड ऑफ स्टीराइल कवरिंग, उन पे स्टीराइल कवरिंग जो है वो नहीं होगी। Absence of multicellular embryo within the oogonium, multicellular embryo भी जो है वो एब्सेंट होगी। At present living organisms are divided into five kingdoms. ये हमने जो, जो है छोटी क्लासेस में भी मे भी पढ़ी होगी कि जो, अ, फाइव किंगडम्स जो है, अ, कौन-कौन सी है, Monera, Protista, Fungi, Animalia and Plantae. Eukaryotic algae and protist are placed in kingdom Protista. जो एल्गी और प्रोटिस्ट है इनको प्रोटिस्टा में रखा गया है। स्टैंडर्ड बोटेनिकल नोमेनक्लेचर जो है एल्गी के लिए वो कौन सा यूज़ करते हैं, जो फाइलम है उसके साथ फाइटा लगेगा, जो क्लास है उसके साथ फाइशी लगेगा, ऑर्डर के साथ एल्स लगेगा, फैमिली एशी एंड जीनस जो है वो स्पीशीज होगा। Algae divided into four groups. और एल्गी जो है वो फोर ग्रुप्स में डिवाइडेड है। तो ग्रुप फर्स्ट में क्या होगा, prokaryotic algae that is cyanobacteria. और सेकंड ग्रुप जो है उसमें क्या है, eukaryotic algae with chloroplast surrounded by two membranes of chloroplast envelope. Group three क्या है, eukaryotic algae with chloroplast surrounded by one membrane of chloroplast and other is of ER. Group fourth में क्या है, eukaryotic surrounded by two membranes of chloroplast and ER. अब हम ग्रुप वन की बात करेंगे, Division_Cyanophyta जिसमें आती है। It comprises of blue green algae. Blue green algae जो है इसमें प्रेजेंट होती है। More closely related to bacteria, ये जो है बैक्टीरिया के साथ जो है कुछ हद तक इसके जो करेक्टर्स है वो मैच करते हैं, इसीलिए इसको स-, जो है साइनोबैक्टीरिया बोला गया है। अब इसकी अकरेंस कहाँ पे है? Occurrence ranging from fresh water. Occurrence जो है फ्रेश वाटर में भी प्रेजेंट होती है, ये जो, अ, डिवीजन के जो मेंबर्स हैं, जैसे ऑसिलेटोरिया हो गया, ओशियन सी में राइवुलेरिया जैसे, हॉट स्प्रिंग्स में भी प्रेजेंट हो सकती है, और जो है रॉक्स पर भी, और या फिर सॉइल्स में भी, मेराइन भी हो सकती है लाइक ट्राइकोडस्मियम। अब हम मॉर्फोलॉजी और अल्ट्रास्ट्रक्चर जो है इस डिवीजन में, मतलब इस डिवीजन के जो मेंबर्स हैं उन, उनकी मॉर्फोलॉजी कैसी है।
Occurs as single cell, free living और enclosed in mucilaginous sheath. Single cell की फॉ-, अ, सिंग, जो है क्या है, single cell as a single cell, मतलब ये जो है वो एग्जिस्ट करेंगे, फ्री लिविंग होंगे। और क्या है जो इनमें क्या है, जो म्यूसिलेज, जो म्यूसिलेजिनस शीथ है वो एनक्लोज होगी इनके around. Also as rows of cell known as trichomes. Cell मतलब सेल जो है वो रोज की फॉर्म में भी प्रेजेंट होगी, जिसको हम ट्राइकॉम्स बोलेंगे। Cell wall of cyanobacteria resembles with gram positive bacteria. जो सेल वॉल है साइनोबैक्टीरिया की वो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया के साथ मैच करेगी। प्रोकैरियोटिक ORGANISATION, ORGANISATION क्या है इसकी जो है, मतलब इसका जो सेल स्ट्रक्चर जो है वो क्या है, प्रोकैरियोटिक सेल के साथ जो है वो रिसेंबल करेगी। कंटेन्स डीएनए फाइब्रिल्स, डीएनए फाइब्रिल्स होते हैं और राइबोसोम्स जो इसमें है वो सेवेंटी एस प्रेजेंट होते हैं, कार्बोक्सीसोम्स होते हैं, वैक्यूल्स प्रेजेंट है। जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है वो कौन से हो गए, क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल बी और डी। ए जो है वो क्या है, जो प्राइमरी, जो प्राइम फोटोसिंथेटिक पिगमेंट वो क्या है, ए है। कभी-कभी या फिर कुछ जो ऐसे मेंबर्स है जो क्लोरोफिल बी या डी भी शो करते हैं। ऑल्सो हैव कैरोटिनॉइड्स, कैरोटिनॉइड्स भी इनमें प्रेजेंट होते हैं। अब Reproduction कैसी होती है, जो डिवीजन है थ्रू एकिनीट्स, इसमें जो है जो सेल डिवीजन है वो थ्रू एकिनीट्स होगी Reproduction. थिक वॉल सेल्स हो गए जिसको हम स्पोर्स बोलेंगे। ये जो स्पोर्स है ये लाइट ब्राउन, डीप ब्राउन या फिर ब्लैक इन कलर होंगे। विद स्टैंड प्रोलॉन्ग डेसिकेशन क्या है, बहुत मतलब लंबे समय तक अगर इनको पानी ना मिले, डेसिकेशन का मुकाबला ये करते हैं लॉन्ग टाइम तक, एंड मतलब सूखे का मुकाबला, मतलब अगर इनको पानी ना मिले तो लंबे समय तक ये मतलब एग्जिस्ट कर सकते हैं। And germinate under favourable conditions, और फिर जब फेवरेबल मतलब जब अनफेवरेबल कंडीशंस है, जब डेसिकेशन है, सूखा है, उनको पानी, पानी की जो है, अ, वहाँ पे प्रेजेंस नहीं है, उस फॉर्म में ये क्या करते हैं, मतलब रुकते हैं, उस फॉर्म में भी ये मतलब रहते हैं। और उसके बाद क्या है, जब फेवरेबल कंडीशंस होती है तो उस टाइम पे ये जर्मिनेट करते हैं। सिंपल सेल डिवीजन होगी इनमें। Also reproduce by forming hormogonia, hormogonia भी इनमें बनता है। एग्जाम्पल्स है Anacystis, Microcystis, Nostoc, Anabaena, Oscillatoria, Spirulina and Trichodesmium. ये है एग्जाम्पल्स और इनके नेम्स।
नेक्स्ट है ग्रुप टू में जो है वो है Division_Glaucophyta. इसमें क्या है, this group algae have endosymbiotic cyanobacteria and devoid of chloroplast. Chloroplast इसमें नहीं होता। हेंस प्लेस्ड आफ्टर साइनोफाइटा, इसीलिए इसको क्या है, जो साइनोफाइटा के जो बाद नेक्स्ट जो है साइनोफाइटा के बाद जो है इसको प्लेस किया गया है, क्योंकि क्या होता है इसके पास endosymbiotic cyanobacteria. Members of Glaucophyta have lack cell wall. इनमें क्या होता है, सेल वॉल जो है वो नहीं होती। जो राइबोसोम्स है वो सेवेंटी एस होते हैं, डीएनए प्रोकैरियोटिक डीएनए होता है और फोटोसिंथेटिक पिगमेंट जो है वो क्लोरोफिल ए होता है। अक्रेंस इनकी क्या होती है, फ्रेश वाटर में होते हैं ये। इसमें है Cyanophora, Paradoxa and Leucocystis. Next division is Rhodophyta. It have a single Rhodophyceae family. मतलब इस ये जो रोडोफाइटा डिवीजन है इसमें सिर्फ एक ही फैमिली है जो है रोडोफाइशी। ये क्या है, smaller than brown algae, brown algae से स्मॉलर होते हैं। Contains chlorophyll A and rarely D. Maximum जो है उसमें क्लोरोफिल ए होता है पिगमेंट, या फिर बहुत कम जो है उसमें डी भी प्रेजेंट होता है। ऑल्सो फाइकोबिलिन्स हेल्प्स, इसमें क्या है, फाइकोबिलिन्स भी प्रेजेंट होते हैं that helps to absorb light at the depth. ये जो एल्गी है ये क्या होती है, मतलब ये जो जैसे सी है उसमें क्या है, अबाउट 200 मीटर डेप्थ तक ये जो है वो प्रेजेंट होती है पानी में नीचे। तो क्या है, ये जो फाइकोबिलिन्स है ये हेल्प करते हैं लाइट को एब्जॉर्ब करने में, मतलब इतनी डेप्थ में भी लाइट को एब्जॉर्ब करने में फाइकोबिलिन्स हेल्प करते हैं। Have cells coated in carrageenan. Carrageen जो किनन जो है उसके उस ये जो सब्सटेंस है ये, ये मतलब सेल के अराउंड जो है कोटेड होता है। ये जो सब्सटेंस है ये यूज होता है इन कॉस्मेटिक्स, जेलेटिन कैप्सूल। इसका जो है, जो इस ये जो क्या है जेलेटि जेलेटिनस जो है इसका जो होता है, इसीलिए ये जो है कॉस्मेटिक्स में या जेलेटिन कैप्सूल्स में या फिर कुछ चीज़ सम चीज़ेस में भी ये, ये यूज़ किया जाता है। अकरेंस क्या है, मोस्ट आर मेराइन, मेराइन में होते हैं। Often found at 200 metre depth, 200 metre depth तक ये जो है वो फाउंड होते हैं। Around 4000 species of seaweeds belongs to the Rhodophyceae. 4000 species जो है सीवीड्स की वो जो है रोडोफाइसी को बिलोंग करती है।
Next is reproduction. Reproduction कौन सी होती है? इनमें जो है Sexual_reproduction होती है। मेल गैमीट्स जिनको हम स्पर्मेटिया बोलते हैं और फीमेल गैमीट्स जिनको कार्पोगोनियम बोलते हैं। मेल गैमीट्स जो है स्पर्मेटिया वो क्या करेंगे? थ्रू वाटर करंट्स, वाटर के वाटर में मतलब स्विम करके थ्रू वाटर जो है वो फीमेल गैमीट जो है कार्पोगोनियम वहाँ तक पहुँचेंगे और वहाँ पे जो क्या है उनकी फर्टिलाइजेशन होगी। ये है इसके जो एग्जाम्पल्स। एग्जाम्पल जो है वो बहुत ज़रूरी है इसमें। कौन कौन से एग्जाम्पल्स है? पोरफायरा, पॉलीसाइफोनिया, जेलिडियम, ग्रेसिलेरिया, कोरोलिना। ये सारे जो एग्जाम्पल जो है वो एग्जाम्पल्स जो है वो एग्ज़ाम में ज़रूर मेंशन करनी है और विद डायग्राम वो मेंशन करनी है। नेक्स्ट डिवीजन है Chlorophyta. It includes unicellular to multicellular forms. ये क्या है? यूनिसेलुलर से लेके इसमें मल्टी सेलुलर तक सारे जो मेंबर्स वो प्रेजेंट होते हैं। यूनिसेलुलर भी होते हैं और मल्टी सेलुलर भी होते हैं। Some of them as colonies, कुछ जो है एज अ कॉलोनीज में एग्जिस्ट करते हैं। अकरेंस इनकी क्या है? मेनली जो है ये प्राइमरीली फ्रेश वाटर एल्गी है, मतलब ज़्यादातर जो है ये फ्रेश वाटर में ही मिलेगी, बट टेन परसेंट इसका जो है वो मेराइन में भी प्रेजेंट होता है। अल्ट्रास्ट्रक्चर इसकी that, that is resemble eukaryotic cell of higher plants. जो यूकैरियोटिक सेल है हायर प्लांट्स के, उसके साथ जो है इसकी स्ट्रक्चर मैच करती है, रिजेंबल करती है। ऑर्गेनेलीज प्रेजेंट आर, कौन कौन सी ऑर्गेनेलीज प्रेजेंट है? Chloroplast, mitochondria, nucleus and ATS ribosomes. ये ऑर्गेनेलीज जो है, जैसे यूकैरियोटिक सेल में क्या होता है, ये ऑर्गेनेलीज प्रेजेंट होती है, क्लोरोप्लास्ट भी होता है, माइटोकॉन्ड्रिया भी होता है, इसीलिए जो इसका स्ट्रक्चर है वो यूकैरियोटिक सेल के साथ जो है रिजेंबल करता है। Photosynthetic pigment that are chlorophyll A, B, carotenes and xanthophylls जो प्रेजेंट है। जो मेन स्टोरेज प्रोडक्ट है वो क्या है? स्टार्च इन द क्लोरोप्लास्ट। वो स्टार्च जो है वो क्लोरोप्लास्ट में प्रेजेंट होगा, नॉट इन साइटोप्लाज्म। नेक्स्ट है Reproduction. Reproduction में क्या है? Asexual in colonies by fragmentation. Reproduction क्या है इसकी? असेक्सुअली होगी और बाय फ्रेगमेंटेशन होगा। ये है वॉलवॉक्स, ड्रेपेंडेलिया, ये इसके एग्जाम्पल्स है।
ये आपको असाइनमेंट बनाने में हेल्प होगी इन डायग्राम्स के असाइनमेंट्स में और नोट्स में भी ज़रूर इनको मेंशन करना है। By formation of zoospores, aplanospore and autospores भी जो है इनमें जो है Reproduction होगी। और थ्री टाइप की जो Sexual_reproduction भी इनमें होती है, कौन कौन सी? आइसोगेमी, एनाइसोगेमी और ऊगेमी। एग्जाम्पल्स है क्लोरेला, क्लेमाइडोमोनास, स्पाइरोगायरा, क्लेडोफोरा और कोलेरपा। नेक्स्ट अब अगर हम थर्ड ग्रुप की बात करें उसमें क्या आता है, ये जो है इसमें सिर्फ, अ, जो आती है Division_Euglenophyta, Apicomplexa and Dinophyta by the presence of one membrane of chloroplast endoplasmic reticulum. Division क्या है इसमें, अब हम बात करेंगे यूग्लिनोफाइटा की। क्या है? Simple unicellular motile flagellates. Simple हो गए सेल, यूनिसेलुलर हो गए और क्या है फ्लैजेला प्रेजेंट होंगे उनमें और मोटाइल हो गए। ये है यूग्लीना की जो डायग्राम। यूग्लिनोफाइटा में यूग्लीना जो है वो एग्जाम्पल इसका। अकरेंस कहाँ पे है इनकी? Ponds, streams, lakes, puddles, dishes, यहाँ पे जो है ये प्रेजेंट होती है इनके जो मेंबर्स हैं। ऑल्सो मेराइन हैबिटेट, मेराइन में भी हो सकते हैं और ये पैरासिटिक भी होते हैं। पैरासिटिक की एग्जाम्पल कौन कौन सी है? खाकिंसा एंड हिग्नेरिया। अब अल्ट्रास्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर कैसी है इनकी, ये जो सेल्स हैं रिजेंबल्स दैट ऑफ प्रोटोजोन्स। ये जो एल्गल सेल्स हैं इनकी जो स्ट्रक्चर है वो प्रोटोजोन्स के साथ मैच करती है। No firm cell wall and cell surface is pellicle. क्या है जो, अ, सेल वॉल है उसमें जो है वो मतलब नो फर्म सेल वॉल, मतलब प्रॉपरली जो सेल वॉल जो है वो नहीं प्रेजेंट होती और सेल सरफेस क्या होती है वो पेलिकल होती है। हेलिकल नॉब लाइक प्रोजेक्शन इसमें प्रेजेंट होती है। Two basal bodies and one और टू एमर्जेंट फ्लैजेला भी प्रेजेंट हो गए। दो बेसल बॉडी के साथ जो है फ्लैजेला प्रेजेंट हो गए, एक या दो। फ्लैजेला हेल्प्स इन मूविंग, जैसे कि हम जानते हैं कि फ्लैजेला जो है वो मूवी, अ, मूव, जो मूवमेंट में हेल्प करता है, दैट चेंज इन, उसकी वजह से क्या होता है जो सेल की जो शेप है वो चेंज हो जाती है, जिसको हम यूग्लिनॉइड मूवमेंट बोलते हैं। क्या है फ्लैजेला जो है, फ्लैजेला की वजह से जब मूवमेंट होगी तो मूवमेंट के साथ क्या होगा, जो सेल है उसकी शेप जो है वो चेंज हो जाएगी, इसको हम यूग्लिनॉइड मूवमेंट्स बोलेंगे।
Different shapes of chloroplast as discoid, ribbon like और स्टीलेट। जो क्लोरोप्लास्ट है वो भी डिफरेंट टाइप्स का होता है इसमें प्रेजेंट, जैसे डिस्कॉइड हो गया या रिबन लाइक हो गया या फिर stellate. Prime photosynthetic pigments chlorophyll, जो इसमें प्राइम फोटोसिंथेटिक पिगमेंट कौन कौन से है, क्लोरोफिल ए प्रेजेंट है, बी और कैरोटिनॉइड्स भी प्रेजेंट है। और स्टोरेज प्रोडक्ट क्या है, पैरामाइलन एंड स्टार्च, और ये स्टार्च है वो एज अ ग्रेन्यूल्स इसमें प्रेजेंट है। Reproduction इसमें only by binary fission, binary fission होगा। कुछ स्पीशीज जो है उनमें सिस्ट भी फॉर्म होती है और Sexual_reproduction इसमें एब्सेंट होगी। नेक्स्ट जो हमारे पास आगे डिवीजन आती है इसमें वो है जो डाइनोफाइटा। डाइनोफाइटा क्या है, मेजॉरिटी आर यूनिसेलुलर और मोटाइल। मैक्सिमम जो इसमें मेंबर्स होंगे वो यूनिसेलुलर होंगे और मोटाइल होंगे। अकरेंस कहाँ पे है इनकी, fresh water as well as marine, fresh water में भी और मराइन में भी। अल्ट्रा स्ट्रक्चर में क्या है, divided into epicone and hypocone. इसकी जो स्ट्रक्चर है वो उसको डिवाइड किया गया है एपिकॉन और हाइपोकॉन में। सेल वॉल है cellulose plates, cellulose plates inside plasma membrane. Plasma membrane के अंदर इसमें क्या है, सेलुलोज प्लेट्स जो है वो प्रेजेंट है। लॉन्गिट्यूडनल फ्लैजेलम प्रेजेंट है through the thecal plate. Consist of nucleus, chloroplast, क्या क्या प्रेजेंट है इसमें, न्यूक्लियस प्रेजेंट है, chloroplast, endoplasmic reticulum, Golgi apparatus, chlorophyll A and C two and carotenoids जो है इसमें सेल ऑर्गेनेलिज प्रेजेंट है। Reproduction इनमें जो है asexually by simple cell division, asexual reproduction होती है। प्रोड्यूस एप्लेनोस्पोर्स, एप्लेनोस्पोर्स बनते हैं इनमें, जूस्पोर्स बनते हैं और नॉन मोटाइल सेल्स जो है वो बनते हैं। Sexual_reproduction जो है वो आइसोगेमस टाइप की होती है, मतलब सेम टाइप के गैमीट्स जो है वो प्रेजेंट होते हैं। नॉक्टिल्यूका, पेरिडीनियम, सेरेटिनम इसके मेंबर्स हैं। नेक्स्ट इज Division_Apicomplexa। ये क्या है, हाईली रिड्यूस्ड प्लास्टिड्स है, यूनिसेलुलर एंडोपैरासिटिक, यूनिसेलुलर है और एंडोपैरासिटिक है, मतलब एज अ पैरासाइट ये है जो सेल के अंदर जो है वो एक्ट करते हैं, एग्जिस्ट करते हैं एज अ पैरासाइट। इसका एग्जाम्पल है प्लाज्मोडियम। नेक्स्ट ग्रुप फोर की अगर हम बात करें उसमें क्या क्या आता है, eukaryotic algae with chloroplast with two membrane of chloroplast endoplasmic reticulum. इसमें दो membranes of chloroplast endoplasmic reticulum की होंगी। Division Cryptophyta है इसमें, यूनिसेलुलर है, मोटाइल ऑर्गेनिजम्स, यूनिसेलुलर है, मोटाइल है। Brown in colour when alive, जब ये अलाइव है तो इनका कलर ब्राउन होता है। Many genera have animal like morphology and nutrition.
बहुत सारी जो जेनराज है, बहुत सारी स्पीशीज़ क्या है, उनके पास क्या है, बहुत सारे जो इसके मेंबर है उनकी मॉर्फोलॉजी जो है सेल की वो क्या है, एनिमल सेल की तरह है, और जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है वो भी एनिमल सेल के साथ जो है वो रिजेंबल करता है। सम और कुछ जो है वो सेप्रोफाइटिक भी होते हैं। Ultrastructure, no cell wall, इसमें सेल वॉल जो है वो प्रेजेंट नहीं होती, और डोर्स, डोर्सो वेंट्रली जो है वो फ्लैटेंड होती है शेप इनकी। Two unequal flagella at apical position, apical position पे दो जो है फ्लैजेला प्रेजेंट होंगे और अनइक्वल होंगे वो साइज उनका। सिंगल ऑन न्यूमरस क्लोरोप्लास्ट, या तो क्लोरोप्लास्ट या तो सिंगल होगा या फिर बहुत सारे होंगे, एक भी हो सकता है, मतलब एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं chloroplast. Photosynthetic pigments, chlorophyll A, phycocyanin, phycoerythrin and carotenoid, ये जो है फोटोसिन-, जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट प्रेजेंट है। और स्टार्च जो है as a reserve food material present होगा। नेक्स्ट इज reproduction, इसमें भी क्या है, Asexual_reproduction जो होगी वो क्या होगी, लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन होगी उसमें। जूस्पोर्स जो है वो पाल्मेलॉइड स्टेज जो, जो हम डिस्कस कर चुके हैं, पाल्मेला स्टेज, पाल्मेलॉइड स्टेज में जूस्पोर्स प्रेजेंट होंगे। Sexual_reproduction इनमें एब्सेंट होगी। क्रिप्टोमोनास और क्रूमोनास ये इसके एग्जाम्पल्स हैं। Next is Division_Heterokontophyta, इसमें क्या है, लार्जेस्ट डिवीजन ऑफ एल्गी, ये लार्जेस्ट डिवीजन है। इसमें क्या है, मैं, जो, अ, जो इसमें क्लासेस है, एंडरसन ने 2004 में इसकी Classification सिस्टम जो दिया था उसने 12 क्लासेस जो है वो रिकॉग्नाइज की थी। तो कौन-कौन सी है ये जो 12 क्लासेस है, Chrysophyceae, Synchromophyceae, Astigmatophyceae, Pinguiophyceae, Dictyochophyceae, Pelagophyceae, Bolidophyceae, Bacillariophyceae, Raphidophyceae, Xanthophyceae, Phaeothamniophyceae and Phaeophyceae. ये जो 12 इसमें क्लासेस जो है वो प्रेजेंट है। Have cells with anterior tinsel and posterior whiplash flagella. Photosynthetic pigment chlorophyll A and B, जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है वो कौन-कौन से है, ए और सी जो है फोटोसिंथेटिक पिगमेंट वो प्रेजेंट है। फोटोसिंथेटिक प्रोडक्ट जो है इसमें, मतलब फोटोसिंथेटिक प्रोडक्ट जो प्रेजेंट है वो कौन सा है, जो फोटोसिंथेटिक, फोटोसिंथेसिस के थ्रू जो है वो प्रोडक्ट फॉर्म होता है, दैट इज क्राइसोलेमिनेरियम। ये एग्जाम्पल्स है इसके।
अगर आपको अच्छे मार्क्स स्कोर करने हैं तो आपको एग्जाम्पल जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा एग्जाम्पल्स देनी होगी और विद डायग्राम आपको ये एग्जाम्पल्स जो है वो दिखानी होगी। पाइनुलेरिया, फ्यूकस, सरगैसम, बॉट्रीडियम ये इसके एग्जाम्पल्स है। तो इसके साथ हमारा ये जो यूनिट सिक्स है ORGANISATION, REPRODUCTION AND CLASSIFICATION, ये कंप्लीट होता है। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और शेयर करें, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.